हेलो फ्रेंड्स, मैं manish चौधरी। आ, बहुत दिनों के बाद आज सोचा कि एक छोटा सा ब्लॉग बना करके और आप सबों के सामने रखा जाए। देखिए ये मेरे जो घर के बाहर बोले तो द्वार पर ये सब एक छोटा सा बगीचा है। और चलिए मैं आपको सब एक एक करके दिखाता हूँ कि आ, मेरे बगीचे में किस किस चीज़ के पेड़ जो हैं लगे हुए हैं और कितना मज़ा आता है जब इनके बीच में रहते हैं। तो चूँकि अब मेरी अगली वीडियो इन्हीं सब के बीच में से आने वाली है, सोच रहे हैं, तो आप ज़रूर बताइएगा कि मेरा बगीचा कैसा है। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ अपना ब्लॉग और दिखाता हूँ कि मेरे बगीचे में क्या-क्या है। स्टार्ट यहाँ से करते हैं। आप देख पा रहे हैं सबसे पहले तो ये गुलाब का फूल है जो मैंने लगाया हुआ है। और गुलाब के बाद ये आप देख पा रहे हैं ये एक लीची का पेड़ है जो अभी स्टार्ट हो रहा है, अभी छोटा सा बड़ा हुआ है। और ये एक छोटा सा आम का पेड़ है। आ, ये थोड़ा सा खेत है जिसमें कि फूल और भिंडी वगैरह सब सब्जी उब्जी इसमें लगाई गई थी। आप देख पा रहे हैं ये भी एक आम ही है। और ये जो आप देख पा रहे हैं ये वाला, ये बड़ा वाला नींबू है फ्रेंड्स, जो कि अभी काफ़ी वक्त लग रहा है इसको बड़े होने में। और ये देखिए एक छोटा सा भी नींबू, इसके लिए बहुत वेट करना पड़ा है फ्रेंड्स। ये काफ़ी दिनों से इसको बनाते बनाते आ, देख पा रहे हैं कि ये फरा हुआ है। देखिए ये शायद वीडियो में आप देख पा रहे होंगे ये अभी फर रहा है और इसको देख के बहुत मज़ा आ रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पे कभी-कभी तो इस पे सांप भी आ जाते हैं, छोटे-छोटे बहुत सारे सांप इस पे आ जाते हैं। तो ये छोटा सा जो है देखने में छोटा है और बहुत अच्छा भी है फ्रेंड्स। अब आप देखिए, चलिए आपको हम डीप में लिए चलते हैं। ये है बाहर के कुछ पेड़ हैं, आप देख पा रहे हैं आम के पेड़ हैं ये, कितने अच्छे अच्छे पेड़ हैं। और चलिए हम आपको और भी दिखाते हैं कि और भी हमारे बगीचे में किस चीज़ के पेड़ लगे हुए हैं। आप देख पा रहे हैं ये अमरूद है और यहाँ पे देखिए सिरफल लगा हुआ है, कितना प्यारा सा ये सिरफल है। और सिरफल के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे भी एक छोटा सा नींबू लगा हुआ है। नींबू के बाद सिरफल और अमरूद और ऐसे ही, चूँकि ये बरसात हुई है तो इसमें बहुत सारे कजास भी हैं, तो उनका तो मैं जिक्र नहीं कर सकता। वैसे आम के पेड़ काफ़ी अच्छे अच्छे हैं इसमें हमारे बगीचे में और बहुत मज़ा आता है। आप देख पा रहे हैं कितने अच्छे अच्छे पेड़ हैं, पपीते हैं सब, और यही सब आम है। आ, देखिए, इतना इधर, इतना सब घास इधर बड़े बड़े हो गए हैं कि इधर जाना बड़ी कठिन काम है। आपको दिखाते हैं एक अमरूद जो बहुत ज़्यादा फरता है वो अमरूद। आ, उसकी कोई लिमिट नहीं है फ्रेंड। चलिए दिखाते हैं। सबसे प्यारा मेरा अमरूद यही है, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा फरा हुआ है, बहुत ज़्यादा ये फरा हुआ है और पक गया है, बिल्कुल भी पक गया है, आप देख पा रहे हैं। अगर नहीं देख पा रहे हैं तो चलिए मैं दिखाता हूँ अंदर चल करके। और देखिए फ्रेंड्स, ये हैं हमारे प्यारे प्यारे अमरूद। देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये कितना पका हुआ है। आपको दिखाते हैं इसकी लुक। इसका जो लुक है आप बिल्कुल भी देख लीजिए। देखिए देखिए फ्रेंड्स, ये दो दो कितने अच्छे से पके हुए हैं फ्रेंड्स। ये बिल्कुल भी यहाँ पे खाने वालों की कमी है, कोई खा नहीं पाता है इसको, इतना ज़्यादा पके हुए हैं कि देखिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद है कि आप सबको मेरा ब्लॉग ज़रूर पसंद आया होगा। और यही जो है आ, मैं दिखाने की कोशिश कर रहा था कि जो मेरे घर के आगे है, यही वो प्यारा सा बगीचा है जो आप देख पा रहे हैं। कभी तो बहुत अच्छा बगीचा है और बहुत इसमें समय भी लगता है। तो उम्मीद है कि अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स। चलिए हम आपको एक और ब्लॉग में ऐसे ही एक बहुत ही अच्छा ब्लॉग दिखाएंगे, उसमें एक मंदिर का जिक्र हम करेंगे। फ़िलहाल के लिए तो उम्मीद है कि इतना ही बेहतर है।